accounting no problem मैं आपका स्वागत है मैं हूँ आर्थी आगे बढ़ने से पहले हमारी आपसे प्रार्थना है खर्म्या सोचें आप data entry operator यानी बाबू बनना चाहते हैं या accountant आप टेली का अधूरा ग्यान प्राप्त करना चाहते हैं या उसके विद्वान बनना चाहते हैं यदि आप accountant या विद्वान बनना चाहते हैं तो हमारा आपसे निवेदन है इस वीडियो सिरीज की सभी वीडियोज को एक एक करके क्रमानुसार ही देखें वीडियोज को क्रमानुसार देखने के दो तरीके हैं पहला है हमारी वेबसाइट द्वारा और दूसरा हमारे यूट्यूब चैनल की प्लेइलिस्ट द्वारा टैली प्राइम की इस वीडियो सिरीज के आज के अध्याय में हम बताएंगे टैली प्राइम में लेजर बनाना इसके पहले वाले वीडियो में हमने आपको लिस्ट ओफ अकाउंट्स के बारे में बताया था साथ ही ये भी बताया था कि टैली में इससे हमें लेजर बनाने और ट्रंजिक्शन रिकॉर्ड करने में किस फ्रकार से साहिता मिलती है। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि टैली प्राइम में बनी हुई किसी कमपनी में लेजर किस तरह से बनाये जाते हैं। एक बात का ध्यान रखिए आपको सिर्फ वीडियो देखने से लाव नहीं होगा। यदि आप इस वीडियो का सही लाव लेना चाहते हैं तो जैसा आपको वीडियो में समझाया गया है ठीक उसी तरह दो तीन बार प्रैक्टिस जरूर करें। तो चलिए शिरू करते हैं आज का अध्याए। टैली में जब कोई कमपनी बनाते हैं तो उसमें हमें दो लेजर, कैश और प्रॉफिट अन लॉस अकाउंट पहले से ही बने हुए मिलते हैं। बाकि आपको अपनी आवशक्ता के अनुसार बनाना होते हैं। माल लीजिए हमने कोई व्यापार शुरू किया है तो हमें टैली में हिसाब रखने के लिए पहले कुछ लेजर बनाना होंगी। जैसे कि व्यापार के लिए हम कैपिटल लाएंगे तो उसके लिए कैपिटल अकाउंट किसी से उधार माल खरीदेंगे उधारन के लिए अशोक ट्रेडर से उधार माल खरीदेंगे तो उसका अकाउंट बैंक में खाता खोलेंगे तो बैंक का अकाउंट जो भी खरीद करे उसके लिए purchase account, जो माल बेचेंगे, उसके लिए sales account, हमने जो दुकान किराय पर ली है, किराय के लिए rent account, इत्यादी, टैली में laser बनाते समय हमें वो laser किस group के अंतर आएगा, ये निर्ने करके उस group को चुनना होता है, पैसे तो हमने आपको पहले जो परिभाशाई बताई हैं, उस आधार पर आप laser से संबंधित group का निर्ने स्वयम ही कर लेंगे, पर कई बार ये निर्ने कर पाना मुश्किल होता है, ऐसी इस्थिती में आप हमारी इससे पहले वाली वीडियो list of accounts की मदद ले सकते हैं, उसमें हमने बहुत ही सरल तरीके से group कैसे चुनना ये बताया है, टैली में जैसे ही हम कोई company open करते हैं, तो सबसे पहले gateway of tally की screen दिखाई पड़ती है, और इसे हम tally में जाने का main gate या यहां आपको अलग-अलग headings जैसे masters, transactions, utilities और reports दिखाई पड़ रहे हैं, और इनके अंतरगत कुछ options भी दिखाई पड़ रहे हैं, हम एक एक करके सभी options समझाएंगे, सबसे पहले हम masters से शुरुबात करेंगे, masters में आप तीन options देख रहे हैं, जिसमें सबसे पहला है create, इसक कहा सकते हैं record maintain करने के लिए जो भी masters ज़रूरी हैं उन्हें बना सकते हैं, दूसरा है alter, इसकी सहायता से आप अपनी company में जो masters बने हुए होंगे, उनमें changes करना चाहें, तो वो कर सकते हैं, और तीसरा है chart of accounts, इसकी सहायता से आप अपनी company में बने हुए masters को एक साथ देख सक सकते हैं, यहां हम आपको एक महतुपून बात बता देए कि इन तीनों options पर हम go to की सहायता से भी जा सकते हैं, go to के लिए या तो उस पर click करें, या alter और g keys को एक साथ press करें, हम यहां पर mouse से click कर रहे हैं, देखिए यह तीनों options क्रमशह, create master, alter master और chart of accounts के नाम से यहां पर दि voucher entry कर रहे होते हैं, या कोई report देख रहे हैं, और उस दौरान यदि आप इन options का उप्योग करना चाहते हैं, तो go to की सहायता से कर सकते हैं, हम escape की press करके वापस पहले वाली screen पर आ गए हैं, अब आगे बढ़ते हैं, यहां पर create already highlighted है, इसलिए हम enter press कर रहे हैं, देखिए यह आपर तीन heading दिखाई पढ़ रहे हैं, accounting masters, inventory masters और statutory details, और इनके अंतरगत कई प्रकार के masters के नाम दिखाई दे रहे हैं, इनमें से आज हम ledger के बारे में बताएंगे, तो देखते हैं, टेली में ledgers किस प्रकार से बनाए जाते हैं, आप जिस तरह का भी master बनाना चाहते हैं, उ ऐसे हमने ledger के लिए L टाइप किया, यह देखिए ledger highlight हो रहा है, अब हम enter press कर रहे हैं, यह देखिए ledger creation window आ गई है, कोई भी व्यापार प्रारम्व करने के लिए सबसे पहले capital लाई जाती है, तो पहले हम capital का ledger बनाएंगे, चुंकि हमारे व्यापार का स्वामी एक व्यक् इसलिए हम proprietors capital account के नाम से ledger बनाएंगे, आप चाहें तो सिर्फ capital account के नाम से भी खाता खुल सकते हैं, यदे हमारे व्यापार के एक से अधिक स्वामी होते, यानि अगर हमारी partnership firm होती, तो हम अपने partners के capital account बनाते समय, उनके नाम के साथ खाता खुलते, जैसे शाम्स capital account, से उपर name के आगे हमें ledger का नाम लिखना होगा, तो हमने यहाँ पर type कर दिया है, proprietors capital account, अब enterprise करेंगे, अलियास वाले option को हम blank यानि खाली छोड़ रहे हैं, इसको हम बाद में समझाएंगे, आगे बढ़ने के लिए enterprise करें, यहाँ under में पहले से ही capital account group दिखाई पढ़ रहा है, तो सबसे पहले व्यापार के स्वामी को व्यापार में capital लगानी होती है, और उसके लिए tally में capital account बनाना होता है, और यह account capital account group के अंतरगत ही बनेगा, यही कारण है कि जब tally में हम पहला leisure बनाने जाते हैं, तो under में capital account group ही दिखाई पढ़ता है, हम इसे ही selected रहने दे र कर रहे हैं, अब enter की press करते हुए तब तक आगे बढ़ते जाएं जब तक accept window ना आ जाएं, यह देखिए accept window आ गई है, enter press करके ledger creation window को accept कर लेते हैं, यह देखिए ऐसा करते ही हमारा ledger बन गया है, और अगला ledger बनाने के लिए ledger creation window फिर से आ गई है, अब हम अगला ledger हमारे supplier supplier अशोक traders का बना रहे हैं, इसके लिए यहाँ पर supplier का नाम लिख देंगे, और अब enter press करते हुए आगे बढ़ेंगे, अब यहाँ under में हमें group select करना होगा, देखिए right side में list of groups दिखाई पड़ रही है, हम जो ledger बना रहे हैं, वो जिस group से संबंधित है, वो हमें इस list में से आप list of groups में ध्यान से groups के नाम देखें, और यह निशित करें कि कौन सा group select करना है, यहाँ हम supplier का ledger बना रहे हैं, और जैसा कि हम आपको पहले ही बता चुके हैं कि suppliers sundry creditors group में आते हैं, तो अब यह निशित हो गया कि हमें sundry creditors group चुनना होगा, इसे चुनने के लिए group के नाम का पहला अक्षर type करें, जैसे हमने type किया S, ऐसा करते ही इस अक्षर से शुरू होने वाले जितनी भी groups होंगे, विस अभी एक साथ दिखाई पड़ेंगे, अब आप अप या down arrow keys की सहायता से संबंधित group के नाम पर जाएं और enterprise करें, अब enterprise करते हुए आगे बढ़ें, यहा का जो नाम पहले type किया था वो आ रहा है, अब यहाँ पर हम उसका पूरा पता type कर देते हैं, अब enterprise करते हुए आगे बढ़ेंगे, यहाँ पर state select करें और enterprise करें, यहाँ पर pin code डालें, और control और A keys से इस window को accept कर लें, अब हम अपने bank का laser बना लेते हैं, laser creation window खुली हुई है, enterprise करते हुए आगे बढ़ें, यहाँ पर हमें group select करना होगा, हम bank accounts group select कर रहे हैं, आप चाहें तो यहाँ अपने bank account की पूरी details दे सकते हैं, हम अपने bank account की पूरी details दे रहे हैं, enterprise करते हुए आगे बढ़ेंगे, अब यहाँ पर हमें bank की mailing details देना होगी, इसके बाद enterprise करते हुए आगे बढ़े यहाँ end में opening balance लिखा हुआ है आए इसे समझ लेते हैं मालीजिए कोई व्यवसाई किसी financial year की शुरुवात में या बीच में manual accounting बन करके tally में accounting शुरू कर देता है तो उसके manual accounting के जो भी closing balance होंगे वो tally के लिए opening balance हो जाएंगे और वे सभी balance उसे computer accounting शुरू करने के पहले लेजर्स बनाते समय अपने यहाँ पर opening balance में लिखना होंगे हमारा कोई opening balance नहीं है पर समझने के लिए यहाँ पर हमने 5000 लिख दिया है enterprise करते ही यहाँ उपर आपने जिस तरह का group select किया है उसके हिसाब से यहाँ DR या CR लिखा हुआ दिखाई पड़ेगा इसको हम आगे समझेंगे आप चाहें तो इसमें अपनी जरूरत के हिसाब से परिवर्तन कर सकते हैं debit के लिए D type करें या फिर credit के लिए C type करें और enterprise करें हम इसको DR ही रहने दे रहे हैं इस window को accept करने के लिए Ctrl और A keys को एक साथ प्रेस करें इस वीडियो में हमने आपको एक समय में एक ledger बनाना सिखाया इसके बाद वाली वीडियो में हम आपको multiple ledgers यानि एक साथ एक से अधिक ledgers बनाना सिखाएंगे साथ ही बताएंगे कि आपने जो ledgers बनाए हैं उन्हें groups के साथ कैसे देख सकते हैं